दो साल से टीर पी कुईन बनी बैठी है अनुपम्मा यानि के रुपाले गांगले तर बाई साल पहले सीरियल में ओडिशन के लिए जेलना पड़ा था रिजेक्शन तब जाकर हुआ था सेलेक्शन जी हाँ जिस शो के जरिये रुपाली गांगली ने कदम रखा था इस शो के ओडिशन में रुपाली गांगली को पहली बार में ही रिजेक्शन कर दिया था इसके बाद रुपाली ने एक नहीं दो नहीं पर नो बार दिया था स्क्रीन टेस्ट तब जाके रूपाली गांगुली को डारेक्शन राजन चाही ने दिया था फर्स चांस अपने एक्टिंग करियर के 22 साल पूरे होने की खुशी में रूपाली गांगुली ने एक लंबा चोड़ा पोस्ट शेर किया आपको बता दे रूपाली गांगुली को भले ही आज अनुपमा के नाम से घर घर में पहचाना जाता है लेकिन 22 साल पहले उन्होंने अपने एक्टिंग करियर के शिरुवात सीरियल दिल है के मानता नहीं उससे की थी रूपाली गांगुली ने बताया के टेलिविजन की दुनिया में मेरा सफर 22 साल पहले ही स्टार्ट हो गया था उनका पहला टीवी सीरियल शो था दिल है के मानता नहीं उनके बाद उन्होंने कई शो किये जैसे के जिन्दगी तेरी मेरी कहानी लेकिन उन्हें कहीं भी पहचा के बाद उनको एक से बढ़कर एक टीवी शो में रोल मिलता गया जैसे के बाभी काभ्या अंज़ि कुछ खटा कुछ मीटा आपको बता दें टीवी सीरियल के अलावा उन्होंने कई हिंदी मूविज में भी काम किया है और कई के रियालटी शो में भी काम किया है ृPad को अनुपमा से स्टार्ट किया कह सकते हैं इस सीरियल ने रूपाली की लाइफ ही बदल दी आज रूपाली टीवी की मोस्ट पेवरिट एक्टर बनी बैठी हैं हर इवेंट और हर एवार्ड शो के रेट कारपट पर अनुपमा यानि के रूपाली गौंगली का जल्वा देखने को मिलता है दो साल से टी आरपी कुईन बनी बैठी है अनुपमा यानि के रूपाली गौंगली चार प्लस का मोस्ट पपुलर शो अनुपमा टी आरपी में नमबर वन पर दो साल से जा रहा है रूपाली गौंगली ने तेरा पैप को अपने बॉइफरेंड के साथ शादी क और आपकी ये कितनी प्रैवरिट है प्लीज अपनी राये नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा वीडियो जरा से परसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें मोर अपडेट के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दें और एक बात क्या आप रूप कर दो